Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके साथ में अमेजिंग टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, उससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएगी। दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मेरे चैनल पर आपको मिलते रहते हैं, वो भी रोज। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप देखने वाले हैं best oiling treatment in the world. वो कैसे, तो चलिए फटाफट से बिना टाइम वेस्ट किए देख लेते हैं कि किन इंग्रेडिएंट्स की मदद से हमने इस रेमेडी को बनाया है और इसे कब और कैसे लगाना है, ये सारी ही डिटेल्स हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो मैंने यहाँ पे लिया है वो है फ्रेश एलोवेरा जेल। दोस्तों, जब भी आप एलोवेरा की फ्रेश पत्ती को कट करते हैं तो येलो सब्सटेंस सा निकलता है जो कि हमारे स्किन के लिए अच्छा नहीं होता है। तो दो तीन मिनट कम से कम इस तरीके से खड़ा रखिए और ताकि जितना भी एलोवेरा की पत्ती में येलो सब्सटेंस है वो निकल जाए। अब इसे अच्छे से वॉश करके इसे कट कर लीजिए। आप चाहे तो इसका जेल निकाल करके मिक्सी में भी पीस सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो जिस तरीके से मैं इसका जेल निकालने वाली हूँ उस तरीके से भी आप इसका जेल निकाल सकते हैं। एलोवेरा जेल जो है बालों को ज़रूरी पोषण प्रदान करता है, साथ ही साथ बालों की जड़ों को मजबूत रखता है और रूखे सूखे बेजान बालों में नई शाइन लाता है aloe vera gel. Aloe vera gel में एंटी डैंड्रफ, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो कि फंगल को होने नहीं देता है हमारे स्कैल्प में, साथ ही साथ डैंड्रफ की परेशानी को भी दूर रखता है। इस एलोवेरा जेल को मैं मिक्सर में ग्राइंड इसलिए नहीं कर रही हूँ क्योंकि हर किसी के पास मिक्सर ग्राइंडर होता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि जो लोग बैचलर्स होते हैं या फिर जो लोग हॉस्टल में रहते हैं उनके पास मिक्सर ग्राइंडर नहीं होता है। तो इस तरीके से जैसे मैं निकाल रही हूँ ना फोक्स की मदद से, उस तरीके से आप इसका जो जेल है वो निकाल सकते हैं। तो जैसे निकलेगा ना, देखिए इस तरीके से निकल रहा है, तो आपको पीसने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बस देखिए इतना ही एलोवेरा जेल काफ़ी है हमारी रेमेडी को बनाने के लिए। तो ये करीब एक बड़ा चम्मच एलोवेरा जेल हमने निकाल लिया है। अब जो अगला इंग्रेडिएंट हम इसे मिलाने वाले हैं वो है ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल आपके बालों को डीप कंडीशनिंग के साथ में अच्छी ग्रोथ भी देता है। तो यहाँ पे इस रेमेडी को बनाने के लिए हमने करीब दो चम्मच ऑलिव ऑयल लिया है। अब जो तीसरा इंग्रेडिएंट आपको इसमें मिलाना है वो है कैस्टर ऑयल, यानी कि अरंडी का तेल। तो यहाँ पे अरंडी का तेल जो है आपको केवल एक चम्मच ही लेना है। दोस्तों, इस रेमेडी में आपको नरिशमेंट, कंडीशनिंग और ऑयलिंग तीनों ही चीजें मिलती है और ये तीनों की तीनों ही चीजें आपके बालों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। तीनों ही चीजों को खूब अच्छी तरीके से मिक्स करके फिर आप इसे अपने बालों पर लगाएं। इस रेमेडी को आप अपने स्कैल्प पे तो लगाएं ही, साथ ही साथ इसे अपने पूरे बालों की लंबाई पर लगाएं। दोस्तों, आपको इसे केवल लगाकर छोड़ना नहीं है, इसे आपको अपने बालों पर लगाकर, अपने स्कैल्प पर लगाकर हल्के हल्के हाथों से मालिश भी करनी है। इस रेमेडी के इस्तेमाल से आपके स्प्लिट एंड्स, ड्राई हेयर की जो प्रॉब्लम है वो सारी परेशानी आपकी दूर हो जाएगी। आपने देखा ही दोस्तों कि कितने कम इंग्रेडिएंट्स में हमने बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी तैयार करी है और ये सारी इंग्रेडिएंट्स हमारे बालों के लिए कितने ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं ये तो आप सभी जानते ही हैं।
इस रेमेडी को कम से कम आप दो घंटे ज़रूर लगा कर रखें और जैसे फिर उसके बाद नॉर्मली जैसे बाल धोते हैं उस तरीके से आप बाल धो लें। दोस्तों, इस रेमेडी को कम से कम हफ्ते में एक बार ज़रूर लगाएं, इससे आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। इस रेमेडी से जुड़े कोई अगर आपको सवाल है मन में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी? यदि वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। और आप भी इस रेमेडी को ट्राई करके मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूलें कि आपको कैसा एक्सपीरियंस आया है इस रेमेडी को लगाने के बाद।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरी वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।